हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में फ्री में डीवीडी कैसे प्ले करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है वीएलसी और इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से वीएलसी का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको फेसबुक या नहीं तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, या तो आप वहां से इस लिंक को कॉपी करके अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्ट ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा vlc media player. इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाउनलोड वीएलसी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करते हैं ऑटोमेटिक ईएक्सी डाउनलोड हो जाएगा, या नहीं तो इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी इस ईएक्सी को सेव करना चाहते हो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ईएक्सी डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने ईएक्सी को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से ईएक्सी दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस ईएक्सी के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा। इसके बाद यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे अपने हिसाब से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं यह इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं इस तरह से वीएलसी ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे मीडिया दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा ओपन डिस्क, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं आपका डीवीडी है या ब्लू रे है या ऑटो सीडी है या जो भी है, यहाँ पे अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। और आपके केस में जो भी डीवीडी होगा यहाँ पे आपको दिख जाएगा। मेरे केस में यहाँ पे कोई भी कनेक्टेड नहीं है इसलिए यहाँ पे नहीं दिख रहा है। यदि आपके केस में कोई भी डीवीडी कनेक्टेड होगा तो यहाँ पे वो डीवीडी दिख जाएगा, उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको प्ले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे ये स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आप उस मूवी को देख सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.